स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयाँ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। हिमालय से ऊँचा हौसला। जीवन का सफर अपने अपने आप में ही अजीब होता है। हर कोई कोशिश करता है कि मैं सफलता के साथ अपना जीवन व्यतीत कर सकूँ, पर होनी और अनहोनी अपना खेल खेलते ही रहती है। कब किसकी जीवन नैया पार लग जाए और किसकी सामने किनारा होकर भी भटकती रह जाए, यही विधि और विधाता का खेल है। जिसकी नैया पार लग जाती है वह तो अपने आप भाग्यशाली कहलाता ही है। कई भाग्यशाली लोग स्वयं तो खुश होते ही है, पर दूसरे फंसे हुए लोगों को मदद का हाथ आगे बढ़ाकर उन्हें मुसीबतों से छुटकारा पाने के लिए भी भरसक कोशिश करते रहते हैं। आत्मसम्मान से भरा हुआ व्यक्ति हमेशा हर परिस्थिति में आगे बढ़ने की कामना करता ही रहता है, लेकिन जब कभी उसे आत्मसम्मान पाने से वंचित रखा जाता है तो वह कई गुना ज्यादा हौसलों के साथ मंजिल की ओर बढ़ जाता है और उसे हासिल कर ही लेता है। ऐसे जेताओं में से कुछ गिने चुने लोग ही होते हैं जो उसके जैसे विषम परिस्थिति में जीवन यापन करने की कोशिश कर रहे हैं, उनका ख्याल करते हैं, वह उन्हें भी ऊपर उठाने की अपनी कोशिशें हरदम जारी रखता है। ऐसे ही एक जनसामान्यों का नेता बना है दृष्टिबाधित व्यक्ति जिसका नाम है डॉक्टर Charudatt Jadhav. एक समय था जब ऐसा माना जाता था कि दृष्टिबाधितों को सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में काम करने के का मौका मिलना असंभव है। ऐसे समय में तंत्रज्ञान विकास में स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर का प्रवेश हुआ और प्रतिभाशाली दृष्टिबाधित व्यक्ति भी सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अपना मकाम हासिल करने में समर्थ हुए। वे सिर्फ समर्थ नहीं हुए, लेकिन उन्होंने उसी क्षेत्र में इतनी ऊंचाई हासिल की उन्होंने संशोधन द्वारा डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त कर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लीडरशिप भी हासिल कर ली और दुनिया को चौंका दिया। उन्होंने अपनी तरक्की करते समय भी अपने व्यस्त दिनचर्या में भी दृष्टिहीन समाज की उन्नति का काम करने के लिए समय निर्धारित रखा था। उस समय वे अपने दृष्टिबाधित व्यक्तियों में प्रतिस्पर्धा की भावना जागृत करने के लिए काम करते रहे। उन्होंने अपनी तरक्की करते हुए दृष्टिबाधितों को संगणक शिक्षा देने हेतु ग्लोबल टेलीकॉम फाउंडेशन नामक संस्था शुरू की।
जिसके द्वारा दृष्टिबाधितों के लिए संगणक प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना हुई। ऐसे ही उन्होंने अपने देश में 48 जगहों पर संगणक प्रशिक्षा केंद्र शुरू करने में अपना योगदान दिया। उन्होंने दृष्टिबाधितों के शतरंज खेलने का प्रशिक्षण शुरू कर उन्हें जिला, राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिताओं में शामिल होने के काबिल बनाया। उन्होंने ऐसी सैकड़ों प्रतियोगिताएँ आयोजित कर अपने प्रशिक्षार्थियों को नामांकित किया। इसके साथ वे अपने प्रशिक्षार्थियों को उच्च शिक्षा हासिल करने के लिए भी प्रेरित करते रहे। मुंबई के नेहरू नगर कुर्ला विभाग में एक साधारण परिस्थिति में जीवनयापन करने वाले कुटुंब में चारुदत्त का जन्म हुआ। वह अपने पास वाले स्कूल में दाखिला लेकर पढ़ाई करने लगा। चारुदत्त एक बुद्धिमान और होशियार विद्यार्थी माना जाने लगा। खेलकूद में भी उसकी अच्छी रुचि थी। उसे क्रिकेट, फुटबॉल और कबड्डी जैसे मैदानी खेल खेलने में भी रुचि थी। पढ़ाई में उसकी क्रांति देखकर स्कूल मैनेजमेंट भी अपेक्षा करते थे कि यह बच्चा शालांत परीक्षा में अच्छे गुण संपादन कर अपने स्कूल का नाम जरूर रोशन करेगा। जब चारुदत्त तेरह वर्ष आयु का था और स्कूल में पढ़ रहा था, तब एक दिन अचानक उसकी आँखों के सामने अंधेरा छा गया। उसे धुंधला सा कुछ दिखाई दे रहा था। उसने घर में आकर रोते रोते यह बात अपने माँ को बताई। शाम को उनके माता पिता उसे आँखों के डॉक्टर के पास ले गए। उन्होंने बताया कि चारुदत्त की बाई आंख का पर्दा फट गया है, इसलिए उसे बाई आंख से नहीं दिखाई देगा। उसके दाई आंख का पर्दा थोड़ा बहुत ठीक है, उसे धुंधला सा दिखाई दे रहा है। उसे ठीक करना संभव नहीं है। उसे अपना जीवन ऐसे ही जीना पड़ेगा। तब से चारुदत्त अल्प दृष्टि वाला बालक बन गया। चारुदत्त को अपनी पाठ्यक्रमिक किताबें पढ़ने में दिक्कत ही दिक्कत हो रही थी। लिखने और पढ़ने के लिए भी उसे किताब या कॉपी बुक अपने दाई आंख से एक इंच दूरी पर पकड़ना पड़ता था। चारुदत्त का खेलकूद में हिस्सा लेना तो बंद हो चुका था। उसने अपना सारा ध्यान पढ़ाई में लगाकर जैसे तैसे शालांत परीक्षा उत्तीर्ण की। उसकी माता पिता ने अपने बच्चों पर उच्च शिक्षा हासिल करने के बारे में जो संस्कार दिए थे उसका अवलंबन कर चारुदत्त ने अपना नाम केसी कॉलेज में दाखिल करवा दिया और वहीं से कला शाखा में पदवी प्राप्त की।
इस कालावधि में ही उनके पिता जिस कपड़ा मिल में काम कर रहे थे वह बंद हो गई। पत्नी और चार बच्चों का जीवनयापन कठिनाई में पड़ने से उनके पिता को रोजी रोटी कमाने के लिए अन्य व्यवसाय अपनाने पड़े। फिर भी गृहस्थी चलाने में बहुत ही मुश्किलें होने लगी। चारुदत्त परिवार का बड़ा बच्चा था। तब उसने पढ़ाई करते करते पार्ट टाइम काम करना शुरू किया। इसी दौरान चारुदत्त का ध्यान शतरंज के खेल की ओर केंद्रित हो गया, क्योंकि वह ना कि मैदानी खेलों में हिस्सा ले सकता था, ना ही दूसरे दृष्टिहीन साथी उसे खेलने का मौका देना पसंद करते थे। इसलिए उसने अपनी सारी बुद्धि तथा कौशल शतरंज खेलने में समर्पित कर दिया। शतरंज खेलने के लिए चारुदत्त ने कहीं पर भी प्रशिक्षण नहीं लिया, ना ही किसी ने उसे वो सिखाया। जब अच्छे और नामांकित खिलाड़ी खेलते थे तब चारुदत्त अपूर्व जिज्ञासा से निरीक्षण कर जानकारी हासिल कर खिलाड़ियों की चाल समझकर उसे अपने स्मरण शक्ति से याद करने में सफल होता था। धीरे धीरे उसकी शतरंज की खेल में यह प्रवीणता झलकने लगी और उसमें प्रगल्भता आते ही वह श्रेष्ठतम श्रेणी प्राप्त करने में भी समर्थ हुआ। नेहरू नगर में जब शतरंज प्रतियोगिता का बड़े स्तर पर आयोजन किया गया, तब चारुदत्त की सोसाइटी ने अपना श्रेष्ठ खिलाड़ी घोषित कर दिया। उस प्रतियोगिता में श्रेष्ठ और प्रचंड बुद्धिमत्ता के बल पर चारुदत्त हर एक प्रतियोगिता जीतते हुए आगे बढ़ गया और अंतिम प्रतियोगिता जीतकर विजेता बन गया। अपने जीवन विकास के पथ पर इस विजय ने चारुदत्त के जीवन में सुनहरे भविष्य की ओर जाने के लिए नई दिशा दे दी। इसी के बल पर चारुदत्त ने कॉलेज में आयोजित शतरंज प्रतियोगिता में सम्मिलित होकर अपनी श्रेष्ठता को सिद्ध कर विद्यापीठ स्तर पर आयोजित शतरंज स्पर्धा में हिस्सा लेने वाले अपने कॉलेज के टीम का नेतृत्व भी हासिल कर लिया और सभी प्रतियोगिता कर अपने कॉलेज को बहुमान दिलाया। सन उन्नीस सौ सत्तासी में नेत्र विशेषज्ञों की राय के अनुसार चारुदत्त शंकरा नेत्रालय चेन्नई में अपने दाई आंख पर पर्दा ठीक करने वाली शस्त्रक्रिया करवाने के लिए गया। शस्त्रक्रिया करने के बाद उसकी दाई आंख की रोशनी भी जाती रही। सन उन्नीस सौ नवासी में वह पूरी तरह से दृष्टिहीन हो गया। अपनी कला शाखा की पदवी प्राप्त करने के बाद चारुदत्त रोजगार पाने में जुट गया। उसकी कोशिशों को बहुत जल्द सफलता हासिल हुई और चारुदत्त को सरकारी बक में टेलीफोन ऑपरेटर के पद पर नियुक्ति मिल गई। चारुदत्त अपने कॉलेज पढ़ाई के दौरान विविध शतरंज प्रतियोगिताओं में नामांकित दृष्टिवान खिलाड़ियों के साथ शतरंज खेलता था। तब उसे पता चला कि इस खेल में सुधार के लिए आवश्यक जानकारी और तौर तरीके संगणकों में उपलब्ध सॉफ्टवेयर्स द्वारा आसानी से प्राप्त होती है।
तभी चारुदत्त ने ठान लिया कि मैं कंप्यूटर चलाना और सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल करना ज़रूर सीखूँगा। चारुदत्त ने बेसिक संगणक सीखना प्रारंभ कर बैंकिंग क्षेत्र में ही करियर बनाने के लिए पदोन्नति प्राप्त करने की दो परीक्षाएँ उत्तीर्ण की, लेकिन बुक मैनेजमेंट दृष्टिबाधित को यह मौका देने के विषय में आश्वस्त नहीं था। बुद्धिमान और आत्मविश्वास से भरा चारुदत्त ऐसे नौकरी से जल्द से जल्द छुटकारा पाकर सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अपना स्थान ग्रहण करने के लिए छटपटाता रहा। उसी समय जॉर्ज नामक स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर विकसित हुआ था। उसे आजमाने के लिए होनहार चारुदत्त का चुनाव किया गया। चारुदत्त का ध्यान अब सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की तरफ बढ़ गया। उसने अपनी नौकरी छोड़कर डिप्लोमा इन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में दाखिला लिया और उन्नीस सौ इक्यानवे में हासिल भी कर लिया। इस यश प्राप्ति के साथ चारुदत्त को ग्लोबल टेलीकम्युनिकेशन लिमिटेड कंपनी ने सॉफ्टवेयर डेवलप करने के काम पर नियुक्ति होने का मौका दिया। सन एक हज़ार नौ सौ छियानवे से सत्तानवे में उसने advance diploma in software engineering की पदविका भी प्राप्त कर ली। विकास के पथ पर अपनी छाप छोड़ने वाले चारुदत्त को टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में अपना हुनर सिद्ध करने का और एक मौका मिल गया। वहां काम करते करते सन 2011 में उन्होंने रणनीतिक नवकल्पना विषय लेकर मास्टर ऑफ बिजनेस की उपाधि हासिल कर ली। सन 2012 के उपरांत चारुदत्त ने संशोधन द्वारा डॉक्टरेट पाने की राह चुन ली और सूचना प्रौद्योगिकी में मैनेजमेंट विषय पर काम करना शुरू कर डॉक्टरेट भी हासिल कर ली और वह अब डॉक्टर Charudatt Jadhav बन गया। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में काम करते करते चारुदत्त प्रोजेक्ट लीडर बन गया, फिर धीरे धीरे प्रोजेक्ट मैनेजर बन गया और विभाग प्रमुख बन गया, जो आगे चलकर अनेक विभागों का प्रमुख भी बन गया। अब डॉक्टर चारुदत्त विकास व्यवस्थापन और मार्केटिंग क्षेत्र में संशोधन करने में भी माहिर माना जाने लगा। नए नए सॉफ्टवेयर सुलभता से विकसित कर उसका लाभ अपने ग्राहकों को सुलभता से और अधिक मात्रा में हो और सूचना प्रौद्योगिकी के सॉफ्टवेयर विकास करने के क्षेत्र में अपंगों को अधिक मौके उपलब्ध करवाने में ही चारुदत्त का ध्यान केंद्रित रहा। पहले ही चारुदत्त ने दृष्टिहीन समाज के व्यक्तियों में प्रतिस्पर्धा की भावना जागृत करने के लिए प्रशिक्षण वर्ग शुरू किए हुए थे। अपने कॉलेज जीवन के दौरान चारुदत्त को स्वयं विविध शतरंज प्रतियोगिताओं में गुणवत्ता हासिल हुई। नासिक महाराष्ट्र में आयोजित प्रतियोगिता में उसे बीसवीं श्रेणी प्राप्त हुई और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में नामांकन हुआ।
चारुदत्त ने मुंबई में All India Chess Federation of the Blind नामक संस्था का महासचिव पद विभूषित किया। इससे बहुत सारे दृष्टिबाधित व्यक्ति आकृष्ट हो गए और राज्य, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय शतरंज प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने के लिए समर्थ हुए। अब चारुदत्त का ध्यान इन खिलाड़ियों को इंटरनेशनल मास्टर्स के योग्यता हासिल करने लायक बनाने में लगा। इसके लिए उसने दो वर्ष कालावधि का विशेष प्रशिक्षण वर्ग भी कार्यान्वित कर दिया। सफलता से यह पूर्ण होते ही भारतीय खिलाड़ियों का अंतर्राष्ट्रीय शतरंज प्रतियोगिताओं में नामांकन वृद्धिंगत हो गया। जो नामांकन पहले सिर्फ सात खिलाड़ियों को हासिल था वह 2010 में 15 पर गया और 2011 में इक्यासी हुआ और भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दूसरा स्थान प्राप्त हुआ। चारुदत्त ने स्वयं 2003 में आयोजित कॉमनवेल्थ शतरंज प्रतियोगिताओं में बांग्लादेश और साउथ अफ्रीका के खिलाड़ियों पर जीत हासिल की थी। आयरलैंड में आयोजित प्रतियोगिताओं में खेलते हुए चारुदत्त ने दृष्टिवान खिलाड़ियों के साथ हिस्सा लेकर दो विशेष पुरस्कार हासिल किए। अगर चारुदत्त से पूछा जाए आपके जीवन की सबसे बड़ी सफलता आप कौन सी मानते हो तो उनका उत्तर है कि मेरी व्यक्तिगत पेशे के अलावा मैंने दृष्टिबाधितों के शतरंज प्रतियोगिताओं में भारतीय दृष्टिबाधित खिलाड़ियों की श्रेणी पाँचवें नंबर तक पहुंचा दी है और ये सभी खिलाड़ी न ही सिर्फ जिला, राज्य, राष्ट्रीय स्तर पर ही प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेकर नई नई ऊंचाइयां छू रहे हैं, बल्कि ओलंपियड, कॉमनवेल्थ, अंतर्राष्ट्रीय और पैरालंपिक्स प्रतियोगिताओं में भी अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं। इनके अंदर अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं। इनके अंदर जो प्रतिस्पर्धा की भावना जग चुकी है वह सूचना प्रौद्योगिकी के अलावा कई अलग अलग क्षेत्रों में करियर बनाने में समर्थ हुए हैं। इससे उनको नए नए रोजगार अपनाने का मौका भी मिल रहा है। शतरंज के खेल में अंतर्राष्ट्रीय नामांकन पाने वाला चारुदत्त पहला दृष्टिबाधित था। चारुदत्त के जीवन में शतरंज प्रतियोगिताओं ने जो अमूल्य परिवर्तन लाया और उसे टेलीफोन ऑपरेटर से सॉफ्टवेयर इंजीनियर बना दिया। इस संघर्ष भरी यात्रा के दौरान भी चारुदत्त ने समय प्रबंधन कर अपना 20 परसेंट समय दृष्टिबाधितों की समाज सेवा में लगाया। चारुदत्त ने पढ़ाई और ज्ञान प्राप्ति के लिए आवश्यक ध्वनिमुद्रित किताबें डेजी तंत्रज्ञान द्वारा उपलब्ध करवाने और भारत सरकार के सुगम्य पुस्तकालय के उपक्रम में भी बहुमूल्य योगदान दिया है। अपने देश में गरीब और दृष्टिबाधित बच्चों के लिए शतरंज प्रतियोगिताओं में प्रशिक्षा पाकर सहभागी होने के लिए मूलभूत सेवाएं भारत सरकार की तरफ से उपलब्ध हो, इसके लिए भी उन्होंने कड़ी मेहनत की है।
सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो हमारे दृष्टिबाधित खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में सहभागी होकर भारत का नाम ऊंचा करते हैं, उन्हें अपने देश में खिलाड़ियों के श्रेणी के लिए जो खास रियायतें दी जाती है, वह नहीं प्राप्त हो रही है। अपने देश में अपने खिलाड़ियों के प्रशिक्षण हेतु ना ही प्रोफेशन कोचिंग देने की सुविधा है, ना ही उसके लिए ज़रूरी तंत्रज्ञान विकसित किया जा रहा है और न ही अंतर्राष्ट्रीय श्रेणी के स्तर पर खेल की सुविधाएं मिल रही है। इस विषय पर संघर्ष आज भी जारी है। चारुदत्त कई बरसों से international blind chess board association के अध्यक्ष पद विभूषित कर रहे हैं और वे पूरे विश्व के देशों में दृष्टिबाधित शतरंज खिलाड़ियों को मूलभूत सेवाएं विकसित कर प्रतियोगिताओं में सम्मिलित करने के लिए प्रेरित भी कर रहे हैं। इसके लिए उन्होंने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अनेकोंविध प्रतियोगिताओं का यशस्वी आयोजन कर सर्वोत्कृष्ट आयोजक होने के अनेक पुरस्कार प्राप्त किए हुए हैं। उनके व्यक्तिगत और सामाजिक स्तर पर की गई उपलब्धियों के लिए भारत के महामहिम राष्ट्रपति तथा आदरणीय पंत प्रधान जी द्वारा भी समय समय पर उन्हें गौरवान्वित किया गया है। आज डॉक्टर चारुदत्त की नियुक्ति सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई समितियों में विशेषज्ञ करके हुई है। सूचना प्रौद्योगिकी के नूतनीकरण, विकास, संशोधन, मार्केटिंग और सॉफ्टवेयर के क्षेत्र में योजनाओं पर काम करने वाले डॉक्टर चारुदत्त जाने-माने मार्गदर्शक के रूप में विख्यात है। डॉक्टर चारुदत्त कहते हैं कि अगर मेरे जीवन में शतरंज खेलने का मौका नहीं आता मैं साधा कर बन जाता, लेकिन शतरंज ने मुझे संगणक और सॉफ्टवेयर की तरफ आकृष्ट कर सॉफ्टवेयर विशेषज्ञ बना दिया। मैं अपना ध्येय निश्चित कर दीर्घकालीन योजना निर्धारित करता हूँ और उस पर अमल करते करते लघु अवधि के निर्धारित योजनाओं को भी ध्यान में रखकर समय प्रबंधन द्वारा ध्येय प्राप्ति होने तक कार्यरत रहता हूँ। यही मेरे यशस्वी होने का असली रहस्य है। मेरे व्यक्तिगत पेशे के अलावा मेरा 20 परसेंट समय प्रबंधन सामाजिक सेवा के लिए निर्धारित किया हुआ है, जिससे मैं अपने देश को नई ऊंचाई पर ले जाने के लिए अपना योगदान दे रहा हूँ। यह सिद्ध करता है कि एक दृष्टिबाधित व्यक्ति भी यशस्वी रूप से देशहितवादी विजेता होने की अपनी काबिलियत को सर्वमान्यता प्रदान करता है। किसी शायर ने कहा है, राही ओ राही तेरे सर पे दुआ ओ के साए रहे, मंजिले पथ पे पलके बिछाई रहे, तू निराशा में आशा के दीपक जला, हो हिमालय से ऊंचा तेरा हौसला। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.